जादोई कुलहडी एक समय की बात है गाउं से दूर एक जंगल में रहता था एक इमानदार लकड़ारा जिसका नाम था रामो एक छोटे से घर में रहता था और रोज मेहनच से काम करता था फिर भी उसके पास खाने के लिए कुछ जियाना नहीं रहता और वह गरीब ही रहा एक दिन वह लकड़ी काटने कहीं दूर गया एक बड़ा सा अच्छा पेड़ की खोच में वह काफी दूर तक चला जब उसे पेड़ मिल गया वह काम पे लग गया कुछ समय बाद लकड़ी काटने के समय लकड़ारा के हाथ से कुलहाडी फिसल के नदी में गिर गई पेचारा रामू ये देखकर रोने लगा मेरे पास केवल वह कुलहाडी थी अब वह भी खो गया अब मैं अपनी रोजी रोटी कैसे कमाऊं रामू उदास बैठा था और अच्छानक से उसे कुछ सुनाई दिया मुड के देखने पर नदी के अंदर से एक देवी मा प्रवेश हुई मैं इस नदी की देवी हूँ विश्राम करते समय कोई कुलहाडी मेरे पास गिरी कहां से गिरी ये देखनी जब उपर तक आई तो तुम्हें रोते हुए देखा क्या हुआ तुम्हें? रामु ने अपने आंसों पोचा और कहा देवी मा जो कुलहाडी गिरी थी वो मेरी ही है मैं एक गरीब आदमी हूँ लकडी काटके पैसे कमाता हूँ मेरी कुलहाडी फिसल के नदी में गिर गई और अब मेरे पास रोजी रोटी कमाने का और कोई रास्ता नहीं है खिप्या करके अगर आप मुझे मेरी कुलहाडी वापस कर दे तो मैं आपका आभारी रहूँगा देवी तुरंत नदी के भीतर चली गई और वापस ले आई एक सुनहरी कुलहाडी देवी ने रामू को कुलहाडी दी परंतो रामू ने कहा कि ये उसका नहीं है देवी फिर से नदी के अंदर गायब हो गई और इस बार एक चांदी का कुलहाडी ले आई रामू ने फिर से मना किया और बोला कि ये भी उसका नहीं है अब वह और भी दुखी हो गया देवी ने देखा कि ये लकड़ारा बहुत इमानदार व्यक्ती है वह फिर से नदी के अंदर चली गई और इस बार देवी रामू की कुलहाडी को ही ले आई जब रामू ने अपनी कुलहाडी को देखा वह खुशी से जूम उठा उसने देवी मा का बहुत बहुत धन्यवाद किया रामू की सत्यता देखकर देवी माने सोने और चान्दी दोनों कुलहाडी को रामू की हाथ में सौम पिया लकड़ारा तीनों कुलहाडी को खुशी खुशी अपने साथ घर ले गया झाल झाल